नमस्कार, इस सेशन में आपका सबका स्वागत है। यहाँ पे आप स्क्रीन पे देख रहे हैं एक Research Paper जो आई ट्रिपल ई फॉर्मेट में है। यहाँ पे इस Research Paper को बनाया गया है LaTeX में। अभी इस Research Paper का फॉर्मेट लास्ट सेशन में मैंने आपको दिखाया था कि किस तरह से हम किसी भी फॉर्मेट को इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। तो LaTeX में किस किस कमांड का यूज किया जाता है Research Paper को बनाने के लिए, वो आज हम देखने वाले हैं। वापस से यहाँ पे हम overleaf में आते हैं और ये जो बेसिक फॉर्मेट है overleaf का, जब भी आप नया Document स्टार्ट करते हैं लिखना तो इस तरह से होना चाहिए, स्लैश Document क्लास, और यहाँ पे जो भी फॉन्ट साइज आप रखना चाहते हैं तो स्क्वायर ब्रैकेट में ट्वेल्व पी टी एस आर्टिकल, उसके बाद स्लैश बिगिन, ये Document स्टार्ट कराने के लिए हम यूज करते हैं, और यहाँ पे Document क्लोज कराने के लिए। मैं इसे कंपाइल करता हूँ तो यहाँ पे एक एरर शो कराएगा क्योंकि हमने कोई भी कंटेंट यहाँ पे यूज नहीं किया है। तो अभी जो एक्चुअल वर्ड फाइल में Research Paper का सैंपल है वो हम देखते हैं। ये वो सैंपल है। अभी यहाँ पे हम शुरुआत करेंगे टाइटल से। टाइटल को कैसे इंप्लीमेंट किया जाता है ये आप लोगों को पता है। मैंने सेलेक्ट करके इसे कॉपी कर लिया है। कॉपी करने के बाद यहाँ पे इन बिटवीन Document क्लास और बिगिन Document के बीच में आप यहाँ पे uh, लिखेंगे स्लैश टाइटल और इसके बीच में इसे पेस्ट करा देंगे। पेस्ट करने के बाद जब हम कंपाइल करते हैं तो कंपाइल करने के बाद ये शो नहीं करता क्योंकि आपको यहाँ पे इस टाइटल को कॉल करना होता है। यहाँ पे एक कमांड है मेक टाइटल, आप यहाँ पे इसे लिखेंगे और जैसे ही लिखने के बाद कंपाइल करते हैं तो टाइटल ये शो करना शुरू कर देगा। आ, लेकिन इसके साथ प्रॉब्लम ये होता है कि डेट ये शो करता है, तो हम किसी भी Research Paper में डेट को यहाँ पे नहीं लिखते इस तरह से। तो डेट को यहाँ से हटाने के लिए आप टाइटल के एग्जैक्ट बात लिख सकते हैं स्लैश डेट, और ये opening curly brace and closing curly brace को ऐसा ही छोड़ दीजिए, कंपाइल कीजिए। ये हमने लास्ट सेशन में भी देखा था नॉर्मल Document बनाते वक्त। अभी जो फॉर्मेट है उसके यहाँ पे जो author name है, Research Paper में author name हम लिखते हैं तो यहाँ पे स्लैश ऑथर आप लिखेंगे। इतना सिंपल है, याद रखने की जरूरत नहीं। यहाँ पे author name है तो ऑथर स्लैश ऑथर एक कमांड है, आप वहां पे ऑथर टाइप कर दीजिए, कंपाइल कीजिए, ऑथर यहाँ पे आ जाएगा। उसके बाद next begin document and end document के बीच में आप बाकी कंटेंट Research Paper का लिखेंगे, जैसे कि एब्स्ट्रैक्ट है तो आपको एब्स्ट्रैक्ट लिखने की जरूरत नहीं।
इस तरह से लिखेंगे तो एब्स्ट्रैक्ट आ जाएगा, बिगिन एब्स्ट्रैक्ट, एंड एब्स्ट्रैक्ट। इसके बीच में आपको ये कंटेंट पेस्ट करना है विथ कीवर्ड। आप कंपाइल करेंगे तो कंपाइल करने के बाद आपको यहाँ पे ऑटोमेटिकली एब्स्ट्रैक्ट शो करा देगा। लेकिन कीवर्ड्स साथ में ही आ गए पैराग्राफ के, तो हम इसे थोड़ा यहाँ पे इस तरह से एडजस्ट करके डबल स्लैश लिखते हैं तो नेक्स्ट लाइन में शो कराएगा। इस तरह से ये नेक्स्ट लाइन में शो करा रहा है कीवर्ड्स। अभी हम इस तरह से इसे देख सकते हैं, इसे छोटा कर लेते हैं तो स्क्रीन एडजस्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे ये इस तरह से दिखाएगा। नेक्स्ट सेक्शन जो है यहाँ पे फर्स्ट इंट्रोडक्शन ये सेक्शन है, तो इंट्रोडक्शन सेक्शन के लिए हम स्लैश सेक्शन और इंटर करेंगे। यहाँ पे opening curly brace and closing curly brace में पेस्ट करेंगे, कंपाइल करते हैं। आप डायरेक्टली Research Paper यहाँ पे भी टाइप कर सकते हैं, वर्ड फाइल में जाने की जरूरत नहीं है। डायरेक्टली आप यहाँ पे टाइप करेंगे और ये कंपाइल करेंगे तो आपको शो कराएगा। यहाँ पे हमने वन नहीं लिखा था लेकिन उसने ऑटोमेटिकली ले लिया जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है। तो अभी यहाँ पे जो कंटेंट है एज इट इज ये three, as it is three paragraphs हम कॉपी करते हैं। कॉपी करने के बाद वापस यहाँ पे इस सेक्शन में यहाँ पे अभी मुझे पैराग्राफ लिखने की जरूरत नहीं, इंटर कराते हैं। कंपाइल कराएंगे तो एक कंबाइंड पैराग्राफ में ये शो करेगा कंटेंट जो भी है। आप जहां जहां पे भी पैराग्राफ आपको दिखाई दे रहा है वहां पे डबल स्लैश करिए और कंपाइल करके देखिए, वह ऑटोमेटिकली शो करेगा नेक्स्ट लाइन में। यहाँ से नेक्स्ट लाइन में है। अगर मैं इंटर करता हूँ इसमें, यहाँ पे क्लिक करके इंटर करते हैं और कंपाइल करते हैं तो नेक्स्ट पैराग्राफ में शो करेगा। ओके, वैसे ही आप यहाँ पे इस लाइन में भी कर सकते हैं, इंटर कंपाइल, ये यहाँ पे नेक्स्ट लाइन में गया। अभी अगर हम इस सैंपल Research Paper में देखते हैं तो एक फिगर है, इस फिगर को हम किस तरह से कॉल कर सकते हैं वहां पे। तो इस फिगर को अगर ये वर्ड फॉर्मेट में है और इसका सोर्स आपको पता है तो उस फिगर को हम डायरेक्टली कॉल कर सकते हैं। यहाँ से अपलोड करेंगे तो फिगर यहाँ पे ऐड हो जाएगा, फिर उसे कॉल करना आसान रहेगा। लेकिन वर्ड फाइल में है तो इसे हम क्लिक करते हैं, पेंट, यहाँ पे पेंट ओपन करते हैं और यहाँ पे इसे पेस्ट करेंगे तो ये फिगर यहाँ पे आ गया। फिर इसे सेव करते हैं। आप जेपीजी, पीएनजी किसी भी फॉर्मेट में इसे सेव कर सकते हैं। मैं अगर यहाँ पे फिगर नंबर जीरो वन करता हूँ और पीएनजी में इसे सेव कराता हूँ डेस्कटॉप पे, तो ये डेस्कटॉप पे आ जाएगा। फिर बाद में हम यहाँ से इसे अपलोड करा सकते हैं। अपलोड करने के बाद लोकेशन पूछेगा, ड्रैग हियर और सेलेक्ट फ्रॉम योर कंप्यूटर, तो यहाँ से हम इसे चेक कर सकते हैं। आपको चेक करना है कि प्रॉपरली ये डेस्कटॉप पे आ गया या नहीं आया। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो इमेज जीरो वन दिखाई दे रहा है, इसे सेलेक्ट किया सेलेक्ट करने के बाद ये इमेज यहाँ पे ऐड हो गया। तो याद रखना है कि जो फिगर हमने ऐड किया है वो ज़ीरो वन है। उसके बाद किस लोकेशन पे, यहाँ पे किस पैराग्राफ के बाद आपको कहाँ पे उसे ऐड करना है वो आप एडजस्ट कर सकते हैं। अभी हमें यहाँ पे फिगर ऐड करना है तो आप लिखेंगे स्लैश बिगेन और यहाँ पे फिगर फाइंड आउट करना है। जैसे कि ये रहा फिगर, इंटर करते हैं तो यहाँ पे देखिए ओपनिंग फिगर और यहाँ पे एंड फिगर ये शो करा रहा है। तो यहाँ पे इंक्लूड फिगर, इंक्लूड ग्राफिक्स है, यहाँ पे इंक्लूड ग्राफिक्स है, इसमें opening curly brace and closing curly brace में इस फिगर को ऐड करना है। तो हम यहाँ पे जैसे फिगर एफ टाइप करेंगे तो ऑटोमेटिकली वो शो कराएगा कि कितने इमेजेस इसमें है। अभी इसके एक्सटेंशन के साथ ये आ गया। अगर मैं इसे कंपाइल करता हूँ तो कंपाइल करने के बाद ये शो यहाँ पे खाली फिगर का नाम शो कर रहा है, तो इसके लिए यहाँ पे एरर भी शो कर रहा है, अनडिफाइंड कंट्रोल सीक्वेंस। तो इसके लिए आपको यहाँ पे डॉक्यूमेंट क्लास के बाद एक पैकेज ऐड करना पड़ेगा, यूज पैकेज, उसमें रहेगा ग्राफिक्स, क्योंकि आप ग्राफिक्स का यूज करने वाले हैं LaTex में। यहाँ पे इंटर करते हैं
तो ग्राफिक्स आ जाएगा और जैसे ही हम कंपाइल करेंगे तो ये यहाँ पे शो करना शुरू कर देगा। ये यहाँ पे शो हो गया। अभी कैप्शन यहाँ पे आपको लिखना है। फिगर वन तो अपने आप वहां पे आ गया, क्योंकि Research Paper में जितने फिगर्स होंगे उसके सीक्वेंस में नंबर देगा। क्योंकि ये फर्स्ट फिगर है इसलिए फर्स्ट फिगर यहाँ पे दिया। आपको कैप्शन ऐड करना है, जो कैप्शन उस Research Paper में था वो कैप्शन हम यहाँ से कॉपी कर लेते हैं और यहाँ पे स्क्रॉल करेंगे इसे। स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पे कैप्शन दिया हुआ है ताकि आपको आसानी से ये ढूंढ सकते हैं कि कहाँ कैप्शन लिखना है। और यहाँ पे ये वन हटा दिया। फिर से कंपाइल करते हैं। कंपाइल करने के बाद यहाँ पे इस फिगर का कैप्शन आ गया है। अभी आपको ये Research Paper अगर पर्टिकुलर फॉर्मेट में बनाना है, जैसे कि आई ट्रिपल ई का फॉर्मेट होता है, स्प्रिंजर का फॉर्मेट है, एल्सवेयर का फॉर्मेट है, तो आप यहाँ पे उस फॉर्मेट में पर्टिकुलर रिसर्च जर्नल के फॉर्मेट में अगर आपको बनाना है तो किस तरह से आप बनाएंगे। तो हम इसमें अगर आई ट्रिपल ई का फॉर्मेट ढूंढेंगे LaTeX के लिए किस तरह से लिखा जाता है, तो आप गूगल का सहारा ले सकते हैं। यहाँ पे आप गूगल में टाइप करेंगे I triple E LaTeX command, उसके बाद यहाँ पे समझ में आएगा, आपको फाइंड आउट करना पड़ेगा। यहाँ पे देखिए I triple E T triple E tran यहाँ पे आ गया है, तो हम ले सकते हैं। ये बिब्लियोग्राफी स्टाइल है, वो भी हम बाद में देखेंगे। लेकिन यहाँ पे क्लास में जैसे मैंने बताया था कि आप आर्टिकल
इसे बुक में कन्वर्ट कर सकते हैं। यहाँ पे जर्नल में लिखना है तो एक पर्टिकुलर फॉर्मेट है। जैसे मैंने आई ट्रिपल ई ट्रैन को लिया है यहाँ पे, ये स्मॉल है टी आर ए एन और आई ट्रिपल ई ये कैपिटल लेटर में है। कंपाइल करेंगे तो ये ऑटोमेटिकली कन्वर्ट हो जाएगा आई ट्रिपल ई के फॉर्मेट में। इतना ही काम आपको करना है, लेकिन अभी इसका एडजस्टमेंट करना बाकी है। तो हम इस इमेज को एडजस्ट कैसे करेंगे, तो इसके लिए थोड़ा एक्स्ट्रा कंटेंट यहाँ पे ऐड करते हैं। ओके, इस Research Paper में जाते हैं, बाकी सेकंड सेक्शन जो है उसे भी यहाँ पे कॉपी करते हैं। सेकंड सेक्शन को इसमें ऐड करेंगे, थोड़ा एडजस्ट कर लेंगे इसको। यहाँ पे इमेज और फिगर के बाद हम सेक्शन को लिखेंगे स्लैश सेक्शन और यहाँ पे पेस्ट किया। ये सेकंड को यहाँ से हटा दिया ताकि वो नंबरिंग ऑटोमेटिकली लेगा। ये सेक्शन सेकंड यहाँ पे आ गया, ये रोमन नंबर में फर्स्ट है, यहाँ पे सेकंड है। यहाँ से मैंने ये तीनों सब सेक्शंस जो है उसे कॉपी किया और यहाँ पे हम लिखेंगे स्लैश, पहले तो इसे पेस्ट करा लेते हैं और फिर यहाँ पे जो सेक्शन है इसे कंपाइल करते हैं। ये इस तरह से दिखाएगा। अभी हम इसे यहाँ से हटाते हैं और यहाँ पे स्लैश Subsection लिखेंगे। आप सब Subsection भी लिख सकते हैं, Subsection लिखा है यहाँ पे। Curly brace closing curly brace के बीच में आप इस वर्ड को यहाँ पे लिखेंगे। यहाँ कंपाइल करेंगे, कंपाइल करने के बाद ये शो कराएगा। ये यहाँ पे देखिए Subsection जो आई ट्रिपल ई का फॉर्मेट है उसमें दिखा रहा है। फिर बाकी एरिया छोड़ देंगे, यहाँ से फिर से इसे slash sub section opening curly brace और यहाँ पे ये जो डब कोलन दिया हुआ है वहां पे उसे क्लोज करते हैं। थर्ड को भी हम सेम वैसे ही करें। ये Subsection दिखा रहा है आई ट्रिपल ई फॉर्मेट में। यहाँ पे अल्फाबेटिकली मतलब ए, यहाँ पे बी, यहाँ पे सी। आपको इस सेक्शंस को आ, कोई नंबरिंग करने की जरूरत नहीं है, यानी कैरेक्टर फॉर्मेट में देने की जरूरत नहीं, वो अपने आप ले लेगा जो आई ट्रिपल ई फॉर्मेट होगा उस तरह से। हम इस फॉर्मेट को चेंज भी करेंगे किसी और जर्नल के फॉर्मेट। तो किसी और जर्नल को अभी ये भेजना है, ये आई ट्रिपल ई को भेजना है तो इस फॉर्मेट में आप भेज सकते हैं। और आप चाहते हैं कि इसे एल्सवेयर के फॉर्मेट में आपको क्रिएट करना है ये Document, तो आपको इसमें मॉडिफिकेशन करने की ज़रूरत नहीं। जैसे हमने यहाँ पे एक वर्ड लिखा है I triple E tran else article compile, कंपाइल करने के बाद यहाँ पे अगर तो ये ऑटोमेटिकली
एल्सवेयर फॉर्मेट में कन्वर्ट हो जाएगा कंप्लीट Document. जैसे हमने पहले आई ट्रिपल ई फॉर्मेट में कन्वर्ट किया था, तो यहाँ पे आई ट्रिपल ई ट्रान
जो भी जर्नल का फॉर्मेटिंग है आपको खाली ये वर्ड फाइंड आउट करना होगा गूगल में जाके कि हम उसे किस तरह से कन्वर्ट कर सकते हैं। अभी इस Document में रेफरेंस हमें ऐड करना है। यहाँ पे जो ओरिजिनल वर्ड Document जो दिया गया है हमने इसमें रेफरेंस ऐड किए थे। फॉर एग्जांपल यहाँ पे इंट्रोडक्शन में एक रेफरेंस ऐड किया गया यहाँ पे, तो जो फर्स्ट नंबर का रेफरेंस है उसे फाइंड आउट करना पड़ेगा हमें यहाँ पे। तो ये जो टाइटल है ये गूगल स्कॉलर में जाके आपको फाइंड आउट करना पड़ेगा ताकि वहां से आप उसका बिब्लियोग्राफी जो है उठा सकते हैं। तो इसमें किस तरह से ऐड करेंगे, तो मैं यहाँ पे टाइप कर लेता हूँ गूगल और यहाँ पे गूगल स्कॉलर इंटर करेंगे। यहाँ पे गूगल स्कॉलर क्लिक करते हैं तो ये सर्च ऑप्शन गूगल स्कॉलर का दिखाएगा। जो हमने टाइटल कॉपी किया था वो यहाँ पे पेस्ट करेंगे और सर्च करते हैं तो ये फर्स्ट पेपर का टाइटल यहाँ पे आ गया। अगर हम फिर से वर्ड Document में जाते हैं तो ये ऑथर्स नेम है और ये उसका जो रेफरेंस जर्नल्स है उसका टाइटल यहाँ पे है। कॉपी किया। अभी यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो वही है। यहाँ पे जो सिंबल दिखा रहा है ये साइट का सिंबल है। अगर मैं इसे क्लिक करता हूँ तो एक साइट यहाँ पे दिखाता है। उसमें अगर बिबटेक पे क्लिक करते हैं तो ये LaTeX के लिए है। क्लिक करने के बाद आपको इस फॉर्मेट में दिखाएगा। अब इसे कॉपी करते हैं। कॉपी करने के बाद आप वापस से यहाँ पे जाएंगे जो आपका ओरिजिनल फॉर्मेट है वहाँ पे, और यहाँ पे एक न्यू फाइल क्रिएट करेंगे। न्यू फाइल क्रिएट करने के बाद यहाँ पे लिखेंगे माय रेफरेंस। अब यहाँ पे बी आई बी लिखना पड़ेगा। बी आई बी मतलब बिब्लियोग्राफी। तो यहाँ पे क्रिएट करते हैं। क्रिएट करने के बाद ये एम्प्टी फाइल रहेगा। एम्प्टी फाइल में आपको इसे पेस्ट करना है। पेस्ट करने के बाद वर्ड फाइल में फाइंड आउट करेंगे जहाँ पे आपने फर्स्ट रेफरेंस दिया था। ये फर्स्ट रेफरेंस यहाँ पे फर्स्ट पैराग्राफ में यहाँ पे दिया हुआ है, तो वही रेफरेंस हम यहाँ पे जो मेन फाइल है हमारा वहाँ पे देंगे। आ, ये फर्स्ट पैराग्राफ फाइंड आउट करने के लिए यहाँ पे फर्स्ट पैराग्राफ ये है, तो आप इसे सेलेक्ट कर लीजिए। ऑटोमेटिकली इस पे डबल क्लिक करेंगे तो फर्स्ट पैराग्राफ जो दिया है यहाँ पे इंट्रोडक्शन, उसका यहाँ पे आप यूज कर सकते हैं। लेकिन इसके पहले आपको रेफरेंस के लिए बिब्लियोग्राफी जो है वो ऐड करना पड़ेगा। तो यहाँ पे आप टाइप करेंगे बिब्लियोग्राफी स्टाइल जो हमने यूज किया था I triple E स्मॉल लेटर में ट्रान, उसके बाद यहाँ पे आप ऐड करेंगे स्लैश बिब्लियोग्राफी और जो फाइल आपने नाम दिया है माई रेफ, यहाँ पे माई रेफरेंस जो कैपिटल लेटर में है आर ई एफ जैसा दिया है वैसे ही आप यहाँ पे फाइल का नाम देंगे, उसमें कोई चेंज नहीं होना चाहिए। ओके, आप जहाँ पे फर्स्ट पैराग्राफ था, ये है फर्स्ट पैराग्राफ, यहाँ पे सेक्शन और यहाँ पे ये फर्स्ट पैराग्राफ में यहाँ पे आपने साइटेशन दिया था, तो यहाँ पे हम लिखेंगे एस I T site,
उसका नाम यहाँ पे दिखा देगा। हम इस पे क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद आप जब कंपाइल करेंगे तो यहाँ पे ये जो सेक्शन दिखाई दे रहा है यहाँ पे रेफरेंस ऑटोमेटिकली ऐड हो जाएगा और रेफरेंस यहाँ पे पास हो जाएगा। जो आपने दिया है फाइल में आई ट्रिपल ई फॉर्मेट में रेफरेंस ऐड हो जाएगा। कंपाइल करते हैं।
कंपाइल करने के बाद आप यहाँ पे देखेंगे, देखिए रेफरेंस ऐड हो गया ऑटोमेटिकली और यहाँ पे हमने रेफरेंस दिया है। ऐसे ही सारे रेफरेंस को आप ऐड कर सकते हैं। गूगल स्कॉलर में जाके वहां से कोड कॉपी करना है इस तरह से और यहाँ पे पेस्ट करना है और फिर बाकी सारे रेफरेंसेस ऐड हो जाएंगे ऑटोमेटिकली। अगर ये आप एल्सवेयर के फॉर्मेट में भी कन्वर्ट करना चाहते हैं तो ये ऑटोमेटिकली रेफरेंस उस फॉर्मेट में कन्वर्ट हो जाएगा, लेकिन आपको बिब्लियोग्राफी स्टाइल भी उस फॉर्मेट में लिखना पड़ेगा एल्सवेयर के जैसा है। और बाकी ये फाइल तो वैसे ही रहेगा, खाली यहाँ पे बिब्लियोग्राफी स्टाइल और यहाँ पे ये जो डॉक्यूमेंट क्लास जो है आपको चेंज करना है किसी और जर्नल के फॉर्मेट में। आ, इस तरह से हम कोई भी Research Paper बना सकते हैं, Research Paper को क्रिएट कर सकते हैं बड़ी आसानी से।